हलो दोस्तों आप सभी का स्वागत है आपी के चैनल में आज हम बात करेंगे येस बैंक के बारे में में तेजी हो इसका असर हमें येस बैंक पर देखने को नहीं मिल रहा अगर आप जानना चाहते हैं येस बैंक में तेजी कप आएगी इस वीडियो के माधियम से हम आपके सारे सवालों का जवाब देने की कोशिश करेंगे आज का वीडियो काफी informative होने वाला है इन तक बने रही है चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं सबसे पहले एक reminder देता हूँ अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से subscribe बटन दबा दीजिए और इसके बाज जो ब पर एक range में ही चल रहा था ये open हुआ था 16 रूपीज पर यह high लगाया 16 रूपीज 15 पैसे और low लगाया 15 रूपीज 95 पैसे जो already इसमें position बनाकर बैटे हुए हूँ उन्हें तो काफी frustration हो रहा होगा क्योंकि लगातार ये 15 रूपे 50 पैसे से 16 रूपे 50 पैसे के बीच में ही shuffle करता हुआ आ रहा है अगर आप भी उसमें से एक है तो comment करके बताइएगा चले next हम nifty का performance देख लेते हैं friends आप यहाँ देख सकते हैं आज भी ये trend line break नहीं किया है nifty 50 ने ये trend line पकड़ कर चलता हुआ जा रहा है nifty 50 तो यह अभी positive indication है कि यहाँ से तेजी continue रह सकती है friends percentage में देखें तो 0.10% की गिरावट देखने को मिली है चले अब हम bank nifty के बारे में बात कर लेते हैं जैसे कि हम banking stock के बारे में बात कर रहे हैं तो bank nifty भी देख लेते हैं आप यहाँ देख सकते हैं bank nifty भी एक trend line follow कर रहा है और ये higher high बनाता हुआ उपर की तरफ जा रहा है friends तो ये indicate करता है कि market या तो sideways रहेगी या तो उपर जाएगी जब trend line break करेगा तभी इसमें गिरावट हो सकती है और bank nifty ने closing दी है 43,475 पर चले next हम yes bank का volume analysis कर लेते हैं one month का average है 13 crods one week का average 9 crods और last trading session में 10 crods का volume था और आज आप देख सकते हैं 6 crods का volume volume में गिरावट देखने को मिल रही है friends क्योंकि आपको तो पता ही है आज weekly expiry था जिसकी वज़े से काफी volatility देखने को मिली है चले next हम news देख लेते हैं क्या निकल कर आई है yes bank को लेकर यहां आप देख सकते हैं now MSME can get up to rupees 3 crods loan to install solar panel at premises yes bank एक नया scheme लेकर आया है friends जिसमें MSME को 3 crods तक का loan दिया जाएगा solar panel को install कराने के लिए अपने premises में और इसका सीधा सीधा फाइदा MSME को होता हुआ दिख सकता है और yes bank को भी होता हुआ दिख सकता है इसे यह होगा कि अगर MSME अपने premises में solar panel दलवाते हैं तो सीधा सीधा उन्हें फाइदा होता हुआ दिखेगा friends क्योंकि उन्हें electricity का cost बचेगा अगर cost बचेगा तो यह installment के और पर yes bank को right time पर payment कर सकेंगे तो यह एक अच्छी scheme निकल कर आई है yes bank के दुआरा और यहां आप देख सकते हैं friends MSMEs will be able to reduce their operational cost जैसे कि मैंने बताया उनके operational cost में reduction होगा क्योंकि electricity की bill में उन्हें काफी बचत होगी और उनका operational cost घटेगा और bank ने बताया है कि उन्हें competitive interest rate प उसका पुरा का पुरा support दिया जाएगा याने के planning से लेकर implementation तक पुरा support दिया जाएगा yes bank के दौरा अगर हम आगे देखें तो आप यहां देख सकते हैं yes bank ने tata power solar system से goldy solar, loom solar और panasonic solar power system से tie up किया है MSMEs को renewable energy की तरफ ले जाने के लिए तो यह एक बड़ा कदम लिया गया है प्रशांद कुमार जी के दौरा यह एक अच्छा initiative है क्योंकि यह win-win situation रहेगा small and medium size business के लिए और bank के लिए bank को भी अपना interest time to time मिलता रहेगा और small businesses अपना operational cost reduce कर पाएंगे चलिए next हम देख लेते हैं उससे पहले इस video को like कर दीजिए क्योंकि आपका एक like हमें motivate करता है इस तरह की informative videos बनाने के लिए चलिए next news देख लेते हैं क्या निकल कर आई है yes bank को लेकर यहां आप देख सकते हैं cash free payment partner with yes bank to offer global collection service for exporters global collection से tie up किया है yes bank ने cash free payments के लिए friends जो कि एक again एक अच्छा initiative लिया गया है management के द्वारा यह tie up का सीधा सीधा फाइदा customers को और bank को होता हुआ दिखागा friends क्योंकि कई NRI या विदोशों में customers है yes bank के जो export में deal करते हैं यहां हम देख सकते हैं an international collection service for exporters who hold an account with yes bank तो इनके export के business में different currencies से deal करना पड़ता है तो yes bank का जो tie up है global collection से इन exporters को काफी साहता मिलेगी उनके goods को export करने के लिए क्योंकि उन्हें payment मिलती है different currencies में और जो currency में payment मिलेगी वो easily INR याने के Indian currency में convert कर ले सकते हैं friends तो यह सीधा सीधा फाइदा again yes bank के customers को होता हुआ दिखेगा और इसका direct effect customers को और bank को होता हुआ दिख सकता है friends तो यह बहुत बड़ा initiative लिया गया है यह बैंक के CEO प्रशांद कुमात जी के द्वारा और इस news को हम आगे देखें तो friends यहां आप देख सकते हैं इस partnership enabled the bank's account holder to collect payment in over 30 foreign currencies इस partnership से account holders को 30 foreign currencies में payment accept कर पाते हैं friends और यह amount easily INR यहां आप देख सकते हैं the funds collected can be converted into INR and settled into the local bank account within one business day सिर्फ 24 hours के अंदर अंदर इनका जो भी foreign currency में amount received हुआ है वो INR में convert होकर उनके account में settled हो जाएगा friends तो यहां आप देख सकते हैं दुबारा से आज एक अच्छा सा green candle बनाया है और यह अपने resistance के पास ही आकर closing दिया है friends जैसे कि आप देख सकते हैं 16 रुपीज 15 पैसे का एक strong resistance है वो काफी दिनों से लगातार उस resistance को break नहीं कर पा रहा है अगर यह 16 रुपीज 20 पैसे के ऊपर निकलता है तो यह easily 16 रुपीज 65 पैसे और इसके बाद आपको 17 रुपीज और 17 रुपीज 30 पैसे का भी target देखने को मिल सकता है और नीचे की सर देखें तो यहां आप देख सकते हैं 15 रुपीज 45 पैसे का एक strong support है वो काफी दिनों से break नहीं कर पाया तो यह strong support बन कर आया है 15 रुपीज 45 पैसे और worst case में यानेगे अगर बड़ी गिरावट भी होती है तो यह 14 रुपीज 75 पैसे का एक strong support है और मुझे न जोके उपर की तरफ जाने की तैयारी कर रहा है तो आप देख सकते हैं सभी positive indicators है यह अलग बात है कि market इस समय yes bank को support नहीं कर रही है जिसकी वज़े से आपको एक sideways moment देखने हो मिल रहा है जो short term में invest करना चाह रहे हैं मुझे उन्हें suggest करूंगा कि जब यह दुबारा से 15 10 पैसे जहां closing दिया है और जबी भी आप invest कर रहे हैं तो SIP में invest कीजिए यानि के आपके investment को 30-30-30% में split करकर invest कीजिए ताके आपको एक अच्छा मुनाफ़ा देखने को मिले हैं अगर आपने yes bank में invest किया है तो comment करके बताइए का किस price पर आपने invest किया है चलिए इसे के सा अगर आप मेरे चैनल पर नहीं है और आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से subscribe बटन दबा दीजिए और उसके बाद जो बेल की घंटी है वो भी दबा दीजिए ताके आपको इसी तरह की informative videos सबसे पहले मिलती रहे धन्यवाद कि अच्छिछ पुटए जर आपको